नमस्कार दोस्तों किया हुआ था उस दिल किया हुआ था उस दिल जो तरी घटना घटी और लोग को वहां से निकलने के लिए चारपाई का सारा तक लेना पड़ अगर ऐसी घटना गए किसी की जान चली जाती तो इसका जिम्मेदार कौन होता वह बिसका दिकारी या वह सब्सक्राइब कर दिया जो कि एक सोची समझी साजिश का हिस्सा था कि वह लोग नहीं चाहते थे कि चुनाओ का रिशों कम करना चाहते थे और अपनी साजिश में काम्लाव होना चाहते थे वहाँ पर आये लोग के लिए कोई भी दरस्ता नहीं की गई थी बार बार ईविय मशिन बन पर जाती थी लेकिन कुछ लोग है जो समाज को खराब कर रहे हैं केवर अपनी स्वार्थ सिद्धी के लिए क्या मनोच का इतना ही अपराब था कि वह भिस्त लोगों के खिलाफ ख़ड़ा हुआ था कि वह उन लोगों के खिलाफ अपना मत डान करकर आया था क्या इस दोस में अन्योग के खिलाफ आवाज उठाने वाले के साथ ऐसा किया जाएगा हमें इसके खिलाफ आवाज उठाने होगी आज नहीं तो कभी नहीं वरना जो आज इनके साथ हुआ है कलाप के साथ भी हो सकता है इतना सब गोने के बावजूद भी किसी एक ने भी इस भ पड़ेगा अन्याय के खिलाप आवाज रखाने पड़ेगी ताकि कोई भी भृस्त अदिकारी हमारा शोचल ना कर सके और ऐसी घटना को अंजाम ना दे सके और कोली समुदाय के लोग बहुत दयालू वो चाहते हैं कि इस अन्याय के खिलाप उस ब्रस्त अदिकारी के खिलाप शिकायत दर्ज करा सकते थे लेकिन उन्याय ऐसा नहीं किया क्योंकि अगर वो ऐसा करते हैं तो उस अदिकारी की मौकरी चली जाती है और उसके बीवी बच कुछ भर्स्त लोग में से टबाय वहीं होती है क्योंकि सोसाथी तबाह होती है कुछ ऐसे ब्रकी से कुछ तबटी ऑर व्यक्तियों से जो अन्याय के खिलाप इव्य बंदर एक उन्की खिलाफांवासने उठाते में murder को एक और मिठी समय नहीं देते हैं मुठी बर्रोग कर प्रतिशत लोग अपने मनमानी तरीके से एजियम में अपने मनमाने विजिनिश्य पास करते हैं और हम पर थोप देते हैं मेरे दोस्तों आप ये लोग आपका घर देशने को तयार हैं कल ऐसा ना हो कि ये लोग आपका पूरा का पूरा जाओ देशने और आप खड़े खड़े तमाशा देखते रहें इसलिए कहता हूँ ये सही समय है एक जूठ होकर इस अन्याय के खिलाब आवाज उठाईए जै हिन जै मारास्टा